Hello, good morning students. YouTube channel IndiaOldDays में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम एक नए वीडियो अशोक मौर्य का धम्म क्या था एवं धम्म का स्वरूप क्या था के साथ आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो देखिए, यदि आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिल सकें और आपको इतिहास से संबंधित परीक्षा उपयोगी जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा, अशोक मौर्य के प्रारंभिक जीवन के बारे में, उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में और उसकी उपलब्धियों के बारे में, उसका, उसकी मृत्यु कैसे हुई, इस, इसके बारे में, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है। तो आज पढ़ते हैं अशोक मौर्य का धम्म और धम्म का स्वरूप क्या था। ठीक है, चलिए देखते हैं। मौर्य शासक अशोक का धम्म क्या था। अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए अशोक ने जिन आचारों की संहिता प्रस्तुत की उसे उसके अभिलेखों में धम्म कहा गया है। ठीक है, तो अपनी प्रजा के जो नैतिक उत्थान के लिए अशोक ने जो नियम बनाए थे, जो आचार विचार दिए थे, उन्हीं के, उन्हीं को ही उसके अभिलेखों में धम्म कहा गया है। धम्म संस्कृत के धर्म का ही प्राकृत रूपांतर है, परंतु अशोक के लिए इस शब्द का विशेष महत्व है। वस्तुतः यदि देखा जाए तो यही धम्म तथा उसका प्रचार अशोक के विश्व इतिहास में प्रसिद्ध होने का सर्वप्रधान कारण है। अपने दूसरे स्तंभ लेख में अशोक स्वयं प्रश्न करता है कियम चु धमे, अर्थात धम्म क्या है। इसका उत्तर वह दूसरे एवं सातवें स्तंभ लेखों में स्वतः ही देता है। वह हमें उन गुणों को गिनाता है जो धम्म का निर्माण करते हैं। इन्हें हम इस प्रकार रख सकते हैं। अपासिन वे बहु कया ने दया दा ने सचे सोचये माद दे साधवे, अर्थात धम्म। अब देखिएगा इस लाइन का अर्थ क्या है। उपास अपासनिवे, अपासनिवे अर्थात अल्प पाप, बहु कयाने अर्थात अत्यधिक कल्याण, दया है, दान है, सत्यवादिता है, सोचे पवित्रता है, माधवे मृदुता है, साधवे अर्थात साधुता है। तो अल्प पाप, अत्यधिक कल्याण, दया, दान, सत्यवादिता, पवित्रता, मृदुता और साधुता, यही क्या है, धम्म है। इन गुणों को व्यवहार में लाने के लिए निम्नलिखित बातें आवश्यक हैं। यदि आपको ये सारे गुण अपने व्यवहार में लाने हैं तो देखिए क्या क्या आवश्यक है। अनारंभो प्राणानाम, प्राणियों की हत्या न करना। अविहिंसा भूतानाम, प्राणियों को क्षति न पहुंचाना। मातरी पितरी शुश्रूषा, माता पिता की सेवा करना। थेर शुश्रूषा अर्थात वृद्धों की सेवा करना।
गुरुणाम अपचिति, गुरुजनों का सम्मान करना। मित्र संस्तुत नाटिकानाम बहमण समणाना दानम संपटिपति, अर्थात मित्रों, परिचितों, ब्राह्मणों तथा श्रमणों के साथ अच्छा व्यवहार करना। दास भत कहीं कमही सम्य प्रतिपदी, दासों एवं नौकरों के साथ अच्छा बर्ताव करना। अपव्यस्तता, अपव्ययता अर्थात अल्पव्यय, अपभांडता अर्थात अल्प संचय। तो यह धम्म के विधायक पक्ष हैं। इसके अतिरिक्त अशोक के धम्म का एक निषेधात्मक पक्ष भी है, जिसके अंतर्गत कुछ दुर्गुणों की गणना की गई है। ये दुर्गुण व्यक्ति की आध्यात्मिक उन्नति के मार्ग में बाधक होते हैं। इन्हें आसीनव शब्द में व्यक्त किया गया है। आसीनव को अशोक तीसरे स्तंभ लेख में पाप कहता है। मनुष्य आसीनव के कारण सद्गुणों में विचलित हो जाता है। उसके अनुसार निम्नलिखित दुर्गुणों से आसीनव हो जाते हैं। देखिएगा आसीनव किस किस से हो जाता है, अर्थात मनुष्य में पाप कैसे कैसे आ जाता है, दुर्विचार कैसे कैसे आता है और सद्गुणों से वह विचलित हो जाता है। देखिए, चंडीय अर्थात प्रचंडता, निठुलीय अर्थात निष्ठुरता, कोधे क्रोध, मनो घमंड, ईर्ष्या और ईर्ष्या। ठीक है, तो जिस व्यक्ति में प्रचंडता, निष्ठुरता, क्रोध, घमंड और ईर्ष्या हो उसमें आसीनव आ जाता है, अर्थात सद्गुणों से वह विचलित हो जाता है। अतः धम्म का पूर्ण परिपालन तभी संभव हो सकता है जब मनुष्य उसके गुणों के साथ ही साथ इन विकारों से भी अपने को मुक्त रखे। इसके लिए ये भी आवश्यक है कि मनुष्य सदा आत्मनिरीक्षण करता रहे ताकि उसे अधःपतन के मार्ग में अग्रसर करने वाली बुराइयों का ज्ञान हो सके। तभी धम्म की भावना का विकास हो सकता है। धम्म के मार्ग का अनुसरण करने वाला व्यक्ति स्वर्ग की प्राप्ति करता है और उसे इहलोक तथा परलोक दोनों में पुण्य की प्राप्ति होती है। धम्म तथा उसके उपादान अशोक को बहुत प्रिय थे। साधारण मनुष्यों में धम्म को बोध गया बनाने बोधगम्य सॉरी बोधगम्य बनाने के उद्देश्य से वह इसकी तुलना भौतिक जीवन के विभिन्न आचरणों से करता है तथा धम्म को उनमें सर्वश्रेष्ठ घोषित करता है। नब्बे शिलालेख में वह मानव जीवन के विविध अवसरों पर किए जाने वाले मंगलों का उल्लेख करता है तथा उन्हें अल्प फल वाला बताता है। उनके अनुसार धम्म मंगल महाफल वाला है।
यह दासों तथा नौकरों के साथ उचित व्यवहार, गुरुजनों के प्रति आदर, प्राणियों के प्रति दया आदि आचरणों में प्रकट होता है। शिलालेख ग्यारह में धम्मदान की तुलना सामान्य दान से की गई है तथा धम्मदान को श्रेष्ठतर बताया गया है। अब देखिएगा धम्मदान का अर्थ क्या है। तो धम्म का उपदेश देना, धम्म में भाग लेना तथा धम्म से अपने को संबोधित करना, कर लेना। इसी प्रकार तेरहवें शिलालेख में अशोक सैनिक विजय की तुलना धम्म विजय से करता है। इस प्रसंग में वह कलिंग विजय में होने वाली व्यापक हिंसा एवं संहार की घटनाओं पर भारी पश्चाताप करता है। उसके अनुसार प्रत्येक सैनिक विजय में घृणा, हिंसा एवं हत्या की घटनाएं होती हैं। इसके विपरीत धम्म विजय प्रेम, दया, मृदुता एवं उदारता आदि से अनुप्राणित होती है। ठीक है, ये हमने पढ़ा धम्म क्या है उसके बारे में। अब पढ़ते हैं अशोक के धम्म का स्वरूप कैसा था। तो धम्म में दार्शनिक एवं तत्वमीमांसीय प्रश्न की पूरी तरह से किसी भी प्रकार की समीक्षा नहीं की गई है। धम्म में जिन सामाजिक एवं नैतिक आचारों का समावेश किया है वे वही हैं जिन्हें संप्रदाय समान रूप से सही मानते हैं। धम्म में न तो महात्मा बुद्ध के चार आर्य सत्यों का उल्लेख है, न अष्टांगिक मार्ग है और न आत्मा परमात्मा संबंधी अवधारणाएं हैं। अतः विद्वानों ने धम्म को भिन्न भिन्न रूपों में देखा है। देखिएगा कौन कौन से विद्वानों ने क्या क्या कहा धम्म के स्वरूप के बारे में। फ्लीट महोदय कहते हैं कि इसे धर्म मानते हैं, वो धम्म को राजधर्म मानते हैं, जिसका विधान अशोक ने अपने कर्मचारियों के पालनार्थ किया था। परंतु इस प्रकार का निष्कर्ष तर्कसंगत नहीं लगता, क्योंकि अशोक के लेखों से स्पष्ट हो जाता है कि उसका धम्म केवल कर्मचारियों तक ही सीमित नहीं था, अपितु वह सामान्य जनता के लिए भी था। फिर अगले विद्वान आते हैं राधाकुमुद मुकर्जी। तो इन्होंने सभी धर्मों की सांझी संपत्ति धर्म को बताया है। उनके अनुसार अशोक का व्यक्तिगत धर्म ही बौद्ध धर्म था तथा उसने साधारण जनता के लिए जिस धर्म का विधान किया वह वस्तुतः सभी धर्मों का सार था। रमाशंकर त्रिपाठी एवं विंसेट स्मिथ कहते हैं, जैसे कुछ अन्य विद्वानों ने भी इसी मत का समर्थन किया है। कौन से मत का? राधाकुमुद मुकर्जी के मत का, जो बताया कि भाई धर्म है वह सभी धर्मों की साझी संपत्ति है। उनके अनुसार अशोक का व्यक्तिगत धर्म ही बौद्ध धर्म था तथा उसने साधारण जनता के लिए जिस धर्म का विधान किया वह वस्तुतः सभी धर्मों का सार था, ऐसा रमाशंकर त्रिपाठी, विंसेट स्मिथ भी कहते हैं। त्रिपाठी के अनुसार अशोक के धर्म के तत्व विश्वसनीय हैं।
और हम उस पर किसी धर्म विशेष को प्रोत्साहन अथवा संरक्षण प्रदान करने का दोषारोपण नहीं कर सकते। फ्रांसीसी विद्वान सेनाट का विचार है कि अपने लेखों में अशोक ने जिस धम्म का उल्लेख किया है, वह उसके समय के बौद्ध धर्म का एक पूर्ण तथा सर्वांगीण चित्र प्रस्तुत करता है। रोमिला थापर का विचार है कि धम्म अशोक का अपना आविष्कार था, संभव है इसे बौद्ध तथा हिंदू विचारधारा से ग्रहण किया गया हो, किंतु सार रूप में यह सम्राट द्वारा जीवन पद्धति को सुलझाने को सुझाने का एक ऐसा प्रयास था जो व्यवहारिक तथा सुविधाजनक होने के साथ साथ अत्यधिक नैतिक था। इसका उद्देश्य उन लोगों के बीच सुखद समन्वय स्थापित करना था जिनके पास दार्शनिक चिंतन में उलझने का अवकाश नहीं था। प्रसिद्ध विद्वान डी.आर.भंडारकर के अनुसार न तो अशोक का धम्म सभी धर्मों का सार ही है और न ही उसमें बौद्ध धर्म का पूर्ण एवं सर्वांगीण चित्र है। उनके विचार में अशोक का धम्म सभी धर्मों का मूल स्रोत बौद्ध धर्म ही है। अशोक के समय बौद्ध धर्म के दो रूप थे। कौन कौन से? भिक्षु बौद्ध धर्म और उपासक बौद्ध धर्म। उपासक बौद्ध धर्म सामान्य गृहस्थों के लिए था, अशोक गृहस्थ था, अतः उसने बौद्ध धर्म के दूसरे रूप को ही ग्रहण किया, अर्थात उपासक बौद्ध धर्म को। इस धर्म के अंतर्गत साधारण गृहस्थों के लिए सामाजिक एवं नैतिक नियमों का समावेश रहता था। अशोक के धर्म तथा बौद्ध ग्रंथों में उल्लेखित उपासक धर्म के तुलनात्मक अध्ययन से स्पष्ट हो जाता है कि उसने धर्म के जिन गुणों का निर्देश किया किया है वे दीघनिकाय के सिगालोवादुसत्त में उसी प्रकार देखे जा सकते हैं। तो कई बार क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं एग्जाम में कि अशोक है वह बौद्ध धर्म के कौन से भाग का अनुयायी था, वह उसका उपासक बौद्ध धर्म। इसमें उन उपदेशों का संग्रह हुआ है किसमें? सिगालोवादुसत्त में, जिन्हें बुद्ध ने साधारण गृहस्थों के लिए अनुकरणीय बताया था। इसी कारण इस सुत गिहिविनय गृहस्थियों के लिए उपदेश भी कहा गया है। इसे किसे? सिगालोवादुसत्त को सुत गिहिविनय भी कहा गया, अर्थात गृहस्थियों के लिए उपदेश। इसमें माता पिता की सेवा, गुरुओं का सम्मान, मित्रों, संबंधियों, परिचितों तथा ब्राह्मण श्रमण साधुओं के साथ उदारता और दास भृत्यों के साथ उचित व्यवहार करने का उपदेश दिया गया है। अशोक ने धम्म पालन से प्राप्त होने वाले जिन स्वर्गीय सुखों का उल्लेख किया है, उनका भी विमानवत्थु नामक पाली ग्रंथ में इसी रूप में विवरण देखा जा सकता है।
अतः इन समानताओं को देखते हुए भंडारकर अशोक के धम्म को उपासक बौद्ध धर्म कहते हैं। इस निष्कर्ष की पुष्टि अशोक के प्रथम लघु शिलालेख से भी हो जाती है। इस शिलालेख में वह कहता है कि संघ के साथ संबंध हो जाने के बाद उसने धम्म के प्रति अधिक उत्साह दिखाया। यदि अशोक के लेखों का धम्म बौद्ध धर्म नहीं होता तो बौद्ध ग्रंथ तथा कथानक कभी भी उसका चित्रण अपने धर्म के महान पोषक एवं संरक्षक के रूप में नहीं करते। इस प्रकार उपासक बौद्ध धर्म ही अशोक के धम्म का मूल स्रोत था। यही कारण है कि इसका लक्ष्य निर्वाण की प्राप्ति न होकर स्वर्ग की प्राप्ति बताया गया है। रोमिला थापर की धारणा है कि अशोक की धम्म नीति उसके द्वारा स्थापित किए गए सुविस्तृत साम्राज्य में एकता स्थापित करने के उद्देश्य से अपनाई गई है। यह एकता या तो कठोर केंद्रीय नियंत्रण या भावनाएँ एकता के द्वारा स्थापित की जा सकती थी। अशोक प्रथम मौर्य सम्राट था जिसने भावनात्मक एकता के महत्व को समझा तथा इसी को प्राप्त करने के लिए धम्म का प्रचार किया। थापर के अनुसार अशोक ने धम्म को सामाजिक उत्तरदायित्व की एक वृत्ति के रूप में देखा था। इसका उद्देश्य एक ऐसी मानसिक वृत्ति का निर्माण करना था जिसमें सामाजिक उत्तरदायित्वों को समाज के क्रियाकलापों में मानवीय भावना का संचार करने का आग्रह था। अशोक सच्चे हृदय से अपनी प्रजा का भौतिक तथा नैतिक कल्याण करना चाहता था और इसी उद्देश्य से उसने अपनी धम्म नीति का विधान किया। तो इस वीडियो में हमने अशोक के धम्म के बारे में पढ़ा, धम्म का स्वरूप क्या था, धम्म किसे कहते हैं, सब बातों को मिला के एक ही बात यहाँ पे निष्कर्ष निकलता है कि अशोक है वह अपने सच्चे हृदय से अपनी प्रजा की सेवा करना चाहता था। वह अपनी प्रजा को अपनी संतान की तरह देखता था। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।